Hello students, welcome to hello biology. जैसा कि आप जानते हैं कि आजकल हम पढ़ रहे हैं humanreproductivesystem के बारे में और आज से हम स्टार्ट करने वाले हैं फीमेल reproductivesystem को। फीमेल reproductivesystem प्रकृति का बनाया गया वह बायोलॉजिकल सेटअप जिसको स्पेशली डिजाइन किया गया है किसी जीवन को कैरी करने के लिए, जीवन को जन्म देने के लिए। तो शुरू करते हैं उस सिस्टम के बारे में जानना जहाँ से हम सब के जीवन की शुरुआत हुई थी, फीमेल reproductivesystem के बारे में। तो चलो शुरू करते हैं। Female reproductivesystem pelvic region में लोकेटेड होता है, जैसे कि मेल reproductivesystem होता है। इसके अंतर्गत एक पेयर ओवरीज आती हैं, ओविडक्ट आते हैं जिसे हम फ्लोपियन ट्यूब भी कहते हैं, यूट्रस आता है, सर्विक्स आता है, वर्जाइना, एक्सटर्नल जेनिटेलिया आते हैं। इसके अतिरिक्त एक पेयर मैमरी ग्लैंड का आता है जो कि पेल्विक रीजन में ना होकर अपर बॉडी पार्ट पर लोकेटेड होता है। मैमरी ग्लैंड जो है वो फंक्शनली, स्ट्रक्चरली reproductivesystem को बहुत सपोर्ट करती है, specially in ovulation, fertilization, pregnancy में, बच्चे के जन्म के दौरान और चाइल्ड केयर में। इस लेक्चर में हम बात करने वाले हैं स्पेशली ओवरीज के बारे में। हम आज की क्लास में फोकस करेंगे ओवरीज पर। महिलाओं में ओवरी प्राइमरी सेक्स ऑर्गन के रूप में जानी जाती है, जैसे कि मेल reproductivesystem में टेस्टीज होती हैं। टेस्टीज का फंक्शन होता है स्पर्म्स यानी कि मेल गैमेट्स को प्रोड्यूस करना और मेल हार्मोन्स की सिंथेसिस करना। वहीं ओवरीज भी फीमेल गैमेट्स यानी कि एग्स और ओवम की फॉर्मेशन करती है, उसको प्रोड्यूस करती है और साथ ही साथ फीमेल हार्मोन्स एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन की सिंथेसिस भी यहीं पर होती है। हम ये कह सकते हैं कि ovaries are tiny factories making ovums और एग्स। तो सबसे पहले बात करते हैं इसके स्ट्रक्चर की। ओवरीज ओवल शेप्ड होती हैं और यूट्रस के दोनों साइड में लोकेटेड होती हैं। यह पेल्विक एरिया और यूट्रस से लिगामेंट्स के थ्रू जुड़ी हुई होती हैं। ओवरीज जो हैं वो लगभग दो से चार सेंटीमीटर लंबी होती हैं और दो सेंटीमीटर चौड़ी होती हैं। तो ये तो बात हो गई इसके एक्सटर्नल स्ट्रक्चर की। अब बात करते हैं इसके इंटरनल स्ट्रक्चर की।
ओवरी के ऊपर सबसे ऊपर जो लेयर होती है उसे हम जर्मिनल एपिथेलियम कहते हैं। ये किसकी बनी हुई होती है? जर्मिनल एपिथेलियम की बनी होती है। इसका प्रमुख कार्य होता है ओवरीज को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करना। इसके बाद कॉर्टेक्स होता है। कॉर्टेक्स में होते हैं फॉलिकल्स। फॉलिकल्स के अंदर होते हैं इमेच्योर एग्स, यानी कि इमेच्योर फीमेल गैमीट्स। प्यूबर्टी के बाद ये मैच्योर होना स्टार्ट होते हैं। हर महीने एक एग मैच्योर होता है, वो फॉलिकल से रिलीज होकर ओवरी से बाहर ओविडक्ट में यानी कि फ्लॉपियन ट्यूब में जाता है और यदि वहां पर उसको स्पर्म मिलता है तो वो उसके साथ फर्टिलाइज होता है। आगे जाके वो जाइगोट बनता है और यूट्रस में सेटअप हो जाता है और फिर हमारे सामने एक नए जीवन की तरह उपस्थित होता है। लेकिन ये तब होता है जब उसे स्पर्म फिलोपियन ट्यूब में मिलता है। तो एग्स कैसे मैच्योर होते हैं, इनकी फॉर्मेशन का पूरा प्रोसेस क्या है, ये हम जानेंगे जब हम बात करेंगे oogenesis के बारे में। अब आगे बढ़ते हैं। इसके बाद इसके सेंट्रल पार्ट को हम मेड्यूला कहते हैं, जिसके अंदर blood vessels, nerve tissue, connective tissues आते हैं। इनका प्रमुख कार्य होता है ओवरी के फंक्शन में सपोर्ट करना, डेवलपिंग एग्स को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करना, हार्मोन्स के सप्लाई में हेल्प करना। तो बच्चों, this is all about the ovaries. मिलते हैं आपसे अगली क्लास में। अगर आपको ये क्लास पसंद आई हो, ये वीडियो पसंद आई हो, तो चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, लाइक करें और कहीं पर भी कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।